आज की कहानी एक हॉस्पिटल से शुरू होती है, जिसमें एमली नाम की नर्स काम करती थी। एमली की उम्र 45 के आसपास की थी, लेकिन दिखने में अभी भी वो बहुत खूबसूरत थी। एमली एक हंसमुख नर्स थी और वो सभी से हंसकर बात किया करती थी। उसका स्वभाव इतना अच्छा था कि पूरे हॉस्पिटल में वो सबकी पसंदीदा नर्स थी। वैसे एमली ने अभी तक शादी नहीं की थी। उसके पास खुद का घर था और वो उसमें अकेली ही रहती थी। वो जितनी सफ़ाई हॉस्पिटल में रखती थी, उतनी ही सफ़ाई अपने घर में भी रखती थी। एक रात एमली अपने घर में वाइन पी रही थी। दरअसल वो रोज रात को खाना खाकर वाइन पीती थी और ये उसकी आदत थी। आज एमली के घर पर कोई नज़र रख रहा था और वो आदमी इस समय उसके घर के पास ही था। कुछ देर बाद जब एमली सो रही थी तो अचानक कोई आहट सुनकर उसकी नींद खुल जाती है। उसी समय एक आदमी उसके घर में चोरों की तरह घुस रहा था। वो जैसे ही घर में आता है तो एमली उसे शौक देकर बेहोश कर देती है। थोड़ी ही देर बाद एमली डाइनिंग टेबल पर बैठी कड़क चाय पी रही थी। उसके सामने वाली चेयर पर वही बंदा बैठा था जो उसके घर में चोरों की तरह घुसा था। एमली ने उसके चेहरे पर कपड़ा डाल रखा था और उसके हाथ भी चेयर से अच्छी तरह बाँध दिए थे। आदमी को जैसे ही होश आता है तो वह आज़ाद होने की कोशिश करने लगता है। अब एमली आराम से उठती है और आदमी के पास जाती है। वो सबसे पहले उसके चेहरे से कपड़ा हटाती है, जिसके बाद वो आदमी फिर से आज़ाद होने की कोशिश करता है। अब एमली उसे शांत रहने को कहती है, लेकिन वो आदमी उसकी बात नहीं मानता और नीचे गिरकर सिर पर चोट खा लेता है। एमली जल्दी जल्दी उसे उठाकर कहती है, तुमने फालतू में चोट खाई। इतना कहकर वो पहले उसकी चोट साफ़ करती है और फिर उसके मुँह से कपड़ा निकाल देती है। अब एमली उससे पूछती है, तुम मेरे घर में चोरों की तरह क्यों आए? इस पर आदमी कहता है, तुम मुझे अच्छी तरह से जानती हो, मैं तुम्हारे ही हॉस्पिटल में फार्मेसी का काम करता हूँ और मेरा नाम जैक है। ये सुनकर एमली कहती है कि मुझे सब पता है, लेकिन तुम मेरे घर में क्या कर रहे थे? अब जैक कहता है कि मैं तुम्हें मज़ाक मज़ाक में डराना चाहता था। ये सुनकर एमली समझ गई थी कि जैक झूठ बोल रहा है। उसका दिल तो कर रहा था कि वो जैक का मुँह तोड़ डाले, लेकिन वो खुद को रोक लेती है। अब एमली जैक का बैग चेक करती है, जिसे वो अपने साथ लेकर आया था। बैग के अंदर छोटे छोटे हथियार थे, जिन्हें देखकर एमली कहती है, लगता है कि तुम मेरे छोटे छोटे टुकड़े करने वाले थे। इस पर जैक फिर से कहता है कि मैं तो बस तुम्हें डराना चाहता था, इसीलिए अपने साथ हथियार लाया था। अब एमली उससे कहती है कि मैं सिर्फ़ सच सुनना चाहती हूँ। उसे गुस्से में देखकर जैक कहता है, सच बात तो ये है एमली कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं तुम्हें हॉस्पिटल में रोज देखता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ये सुनकर एमली कहती है, तुम लोग प्यार करने वाले नहीं, बल्कि ठरकी हो। तुम्हारी तरह पहले भी कई लोग मेरे घर में आए थे और मैंने उन सबको मार दिया था। इतना कहकर वो जैक को अपनी पीठ पर निशान दिखाती है, जो काफ़ी पुराने लग रहे थे। एमली की बात सुनकर और उसके निशान देखकर जैक के तोते उड़ गए थे। कुछ देर बाद एमली पाई बनाने लगती है और वो जैक से पूछती है, तुमने मुझमें ऐसा क्या देखा कि तुम्हें मुझसे प्यार हो गया? इस पर जैक कहता है, मुझे तुम्हारी हर चीज पसंद है। मैंने कई बार तुम्हें हॉस्पिटल में बताने की कोशिश की कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, लेकिन मैं हर बार डर कर रुक जाता था कि कहीं तुम्हें मेरी बात बुरी ना लगे। ये सुनकर एमली कहती है कि तुम जिसे प्यार कह रहे हो वो ठरक है और मुझे तुम पर बिल्कुल भी यकीन नहीं है। थोड़ी ही देर बाद एमली की पाई तैयार हो गई थी और वो अपने हाथों से उसे जैक को खिलाती है। जैक को एमली की पाई काफी अच्छी लगी थी और वो उसे मजे से खाता है। दरअसल एमली ने इस पाई में कोई नशा डाला था ताकि जैक नशे में सच बोल सके। जैक को जैसे ही नशा होता है तो वो एमली को सब बताने लगता है कि मैं तुम्हारे घर इसलिए आया था ताकि तुम्हें डरा धमका कर तुमसे शादी कर सकूं। इतना कहकर वो बेहोश हो जाता है क्योंकि एमली ने पाई में तेज नशा डाला था। दरअसल जैक की भी शादी नहीं हुई थी और वो एमली से शादी करना चाहता था। वो जब भी अपने आसपास कोई प्रेमी जोड़ा देखता था तो उसे बहुत बुरा लगता था। उसे लगता था कि सभी उसका मजाक उड़ाते हैं क्योंकि वो अभी तक सिंगल था। उसे ये भी पता था कि एमली को उससे अच्छा पति मिल सकता है, इसीलिए वो उससे शादी के बारे में पूछने से डरता था। कुछ देर बाद एमली जैक को होश में लाने की कोशिश करती है, लेकिन वो सफल नहीं हो पाती। वैसे उसका दिल तो कर रहा था कि वो जैक का भी वही हाल करे जो उसने पहले भी कई लोगों का किया था। एमली से पहले भी कई लोगों ने जबरदस्ती करने की कोशिश की थी और एमली ने उन सबको मार दिया था। थोड़ी ही देर बाद जैक को जैसे ही होश आता है तो एमली उसे बता देती है कि मैंने पाई में नशा डाला था और तुमने नशे में सब बता दिया कि तुम जबरदस्ती मुझसे शादी करना चाहते थे। इस पर जैक कहता है, नशे में तो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं और वो चीजें भी बोल देते हैं जिनका कोई सिर पैर नहीं होता। जैक की बात सुनकर एमली सोच में पड़ गई थी और फिर वो जैक से कहती है, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती क्योंकि मुझे तुम पर यकीन नहीं है। वैसे एमली की बात सुनकर अब जैक का मन कर रहा था कि वो आजाद होकर एमली को मार डाले। उधर एमली को भी कभी कभी जैक पर यकीन हो रहा था कि वो सच में उससे प्यार करता है, लेकिन जिस तरह वो उसके घर में घुसा था वो चीज एमली को खटक रही थी। वैसे मन ही मन अब उसे भी जैक अच्छा लगने लगा था और वो भी उससे शादी करना चाहती थी, लेकिन उसे जैक पर अभी भी पूरी तरह से यकीन नहीं था, इसीलिए वो उससे पूछताछ कर रही थी। आखिर में काफी सोचकर वो जैक को कुछ तस्वीरें दिखाकर कहती है, मैंने इन सभी लोगों को तड़पा तड़पा कर मार दिया था क्योंकि ये भी तुम्हारी तरह ही मेरे घर में घुसे थे। मुझे शुरू से ही पता था कि तुम हॉस्पिटल में मुझे घूरते हो। तुम जब भी मेरी तरफ देखते थे तो मुझे पता चल जाता था। मेरी नजर में तुम ठरकी हो और अब मैं तुम्हें मार दूंगी। जैक उसे फिर से समझाने की कोशिश करता है कि मैं तुमसे सच में प्यार करता हूँ, जिसे सुनकर एमली कहती है, फिर तो तुम नसीब वाले हो जो अपनी प्रेमिका के हाथों मरोगे।
एमली की बात सुनकर जैक के मुँह पर ताला लग जाता है। अब एमली जैक को पीटने लगती है ताकि वो उसे सच सच बता सके कि उसके मन में क्या है। मगर काफ़ी मार खाने के बाद भी जैक यही कहता रहता है कि मैं सच में तुमसे प्यार करता हूँ। अगले दिन सुबह एमली को कभी कभी लग रहा था कि जैक झूठ बोल रहा है कि वो उससे प्यार करता है और कभी कभी जैक उसे सच्चा भी लग रहा था। एमली अभी अपनी सोचों में ही डूबी हुई थी कि तभी जैक अपने हाथ खोल कर कहता है, अब तुम क्या करोगी? तभी एमली जल्दी जल्दी टेबल के नीचे से गन निकाल कर कहती है, अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। अब जैक कहता है, मुझे पता था कि आखिर में तुम ये गन ही निकालोगी। मुझे तुम्हारी हर चीज का पता था एमली। दरअसल जैक कई महीनों से एमली पर नज़र रख रहा था। कल सुबह जब एमली हॉस्पिटल में थी तो जैक उसके घर में आया था। घर में आकर वो सबसे पहले उसकी कड़क चाय में नशा मिलाता है। जैक हॉस्पिटल में फार्मेसी का काम करता था, इसलिए उसे हर दवा की पूरी जानकारी थी। उसने एमली की चाय में ऐसा नशा मिलाया था जिसके कारण एमली अग्रेसिव ना हो और उसकी पूरी बात सुन सके। उसने घर की एक खिड़की पहले से ही ढीली कर दी थी ताकि वो आराम से घर में दाखिल हो सके। उसे ये भी पता था कि अगर एमली ने उसे पकड़ लिया तो वो उसके हाथ एक रस्सी से बांधेगी, इसलिए उसने रस्सी पर पहले ही वैक्स लगा दी थी ताकि वो जब चाहे अपने हाथ खोल सके। जैक को एमली के काम करने की पूरी जानकारी थी कि वो अपने विक्टिम्स को कैसे खत्म करती है। सारी बातें बताकर जैक उससे कहता है, मैंने ये सब तुम्हारे लिए किया। जैक की बातें सुनकर एमली को बहुत गुस्सा आता है और वो उसके कंधे पर गोली मार देती है। दरअसल एमली को पहले भी कई लोगों ने धोखा दिया था, इसीलिए वो अब किसी पर यकीन नहीं करती थी। उसे लगता था कि लोग उसका घर और उसकी नौकरी देखकर उससे शादी करना चाहते हैं, जबकि एमली को ऐसा पति चाहिए था जो उससे सच में सच्चे मन से प्यार करे। कुछ देर बाद एमली गहरी सोच में थी और उसने फिर से जैक को चेयर पर बाँध दिया था। जैक को जैसे ही होश आता है तो एमली उससे माफ़ी मांग कर कहती है, मेरे बारे में सब जानकर तुम मेरे घर आए। तुम्हें पता था कि मैं तुम्हें कभी भी मार सकती हूँ, लेकिन फिर भी तुमने मेरे लिए अपनी जान जोखिम में डाली। क्यों जैक, क्यों? सिर्फ़ एक बार बताओ। अब जैक कहता है, क्योंकि मैं तुमसे सच में प्यार करता हूँ एमली। ये सुनकर एमली भी उसे I love you कहती है। कहानी के आखिर में जैक और एमली ने शादी कर ली थी। जैक को एमली मिल चुकी थी, जिसे वो कई सालों से प्यार करता था, जबकि एमली को भी वो आदमी मिल चुका था जो उससे सच्चा प्यार करता था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।